Welcome dear children. जैसा कि आप आ, मेरे थंबनेल पर देख पा रहे हैं, ज़ीरो पीरियड पे आज मैं लेकर आया हूँ क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस। ये एनालिसिस ईयर 2021 में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम से रिलेटेड है और ये जो कुछ भी एनालिसिस मैं आपके सामने लेकर आया हूँ वो एनालिसिस CBSE के जो ऑफिशियल वेबसाइट पर जो उन्होंने सैंपल पेपर प्रोवाइड किया है उसके आधार पर है। तो CBSE की जो बोर्ड परीक्षा इस साल होने वाली है उसमें मैथ्स का पेपर का प्रारूप क्या रहेगा, उसका फॉर्मेट क्या रहेगा, उसमें कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको जाननी चाहिए, उसको मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो वन बाय वन हम उसके सारे पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे और मैं कोशिश करूंगा कि आपको दोनों तरह के जो पेपर्स हैं, चाहे वो बेसिक मैथ्स की हो या फिर स्टैंडर्ड मैथ्स की हो, दोनों तरह के पेपर्स में क्या-क्या बातें हैं जो आपको जाननी चाहिए, आपके लिए ज़रूरी है, उन पर डिस्कस करूं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए हम शुरुआत करते हैं इस एनालिसिस का। ज़ीरो पीरियड में आप बने रहिए और इस वीडियो को पूरा शुरू से आखिर तक देखिए ताकि आप समझ सकें कि आपके लिए इस साल पेपर में कौन-कौन सी बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। जो क्वेश्चन पेपर आपका होगा इस साल का, यानी कि 2021 के लिए जो सैंपल क्वेश्चन पेपर के आधार पर मैं एनालिसिस आपके सामने रख रहा हूं और जो मेन उस पे पॉइंट्स हैं उस पे हम एक-एक करके बात करेंगे। आइए ये समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा पेपर किस तरह का होगा और क्या इसमें नई बात है जो हमको जाननी चाहिए। तो पहले लाइन पर आप देख पा रहे होंगे कि मैक्सिमम मार्क्स लिखा हुआ है 80, इसका मतलब आपका क्वेश्चन पेपर 80 मार्क्स का होगा, इसमें कहीं कोई चेंज नहीं हुआ है। और ड्यूरेशन उसकी 3 आवर्स की होगी, इसमें भी आपको कोई नया चेंज नहीं दिख रहा होगा। 3 घंटे का पेपर होगा जो 80 नंबर का होगा, ठीक है। तो जो बातें नई हैं वो उसमें क्या है कि जो क्वेश्चन पेपर है वो दो सेक्शन में डिवाइडेड होगा, टू पार्ट्स इसके होंगे। ये जो मैं अभी बात कर रहा हूँ ये बेसिक पेपर्स की बात कर रहा हूँ ना, आपके जो टेंथ के जो मैथ्स के कैंडिडेट हैं वो ये जान रहे हैं कि दो तरह का हमारा पेपर है इस बार, एक तो बेसिक है एक स्टैंडर्ड है। तो आप बेसिक की बात में मुझसे सुनने की कोशिश कर रहे हैं, मैं अभी आपके साथ केवल बेसिक की बात कर रहा हूँ, उसके बाद हम डिस्कस कर लेंगे स्टैंडर्ड की। तो बेसिक जो पेपर होगा वो कुछ इस तरह का होगा कि उसके दो पार्ट होंगे और एक पार्ट को नाम दिया होगा ए, दूसरा पार्ट होगा हमारा B. Both part A and B have internal choices, दोनों में अपने इंटरनल चॉइसेस होंगे, पार्ट ए में भी और पार्ट बी में भी, दोनों पार्ट में इंटरनल चॉइसेस होंगे। वो चॉइसेस कैसे होंगे उसको समझते हैं। पार्ट ए की बात करें पहले, पार्ट ए में दो सेक्शंस होंगे, एक सेक्शन 1 और सेक्शन 2, दो सेक्शंस होंगे पार्ट ए में।
सेक्शन ए, सेक्शन वन में क्या होगा कि 16 क्वेश्चंस होंगे। सेक्शन वन जो होगा उसमें 16 क्वेश्चंस होंगे और इसमें internal choice is provided in five questions. इसके पाँच क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसमें इंटरनल चॉइस होंगे पाँच क्वेश्चंस में। बाकी ग्यारह क्वेश्चंस में आपके पास चॉइस नहीं होंगे। पाँच क्वेश्चन में आपको इंटरनल चॉइस होंगे, मतलब ये या ये, ये या ये, इन दोनों में से कोई एक आप इस तरह से कर पाएँगे। ये ऑप्शन आपको पाँच क्वेश्चंस में मिलेंगे। दूसरा सेक्शन जो सेक्शन टू होगा, सेक्शन टू में क्या बात होगी वो समझ लें। सेक्शन टू में four case study based question होंगे। कोई एक केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होगा। केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन कहने का मतलब ये है कि हो सकता है आपको कोई एक स्टोरी बता दे, कोई एक फिगर बता दे, कोई एक डायग्राम दिखा दे या उससे रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट बना दे छोटा सा, फिर उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस वो क्रिएट कर दे। तो ये स्टडी बेस्ड क्वेश्चन होंगे। Each case study has five case based sub parts, पाँच उसके सब पार्ट्स होंगे और an examinee is to attempt any four. अब वो पाँच में से कोई चार आपको करने की सुविधा होगी। आपके पास ये चॉइस होगा कि आप उसमें से कोई एक छोड़ सकते हैं, मतलब पाँच में से चार आपको करने होंगे, एक आप छोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर भी एक इंटरनल चॉइस की बात मिल रही है आपको। तो आपने सेक्शन वन और सेक्शन टू दोनों समझ लिया। पार्ट ए में दो सेक्शन होंगे। पहले सेक्शन में 16 क्वेश्चन होंगे, उसमें पाँच क्वेश्चन ऐसे होंगे जिनमें आपको इंटरनल चॉइस मिलेगा, बाकी में नहीं मिलेंगे। सेक्शन टू जो होगा वो स्टडी बेस होगा, तो स्टडी केस स्टडी बेस होगा। केस स्टडी में आपको एक केस दिया जाएगा, उस पर बेस्ड क्वेश्चंस आएँगे, उनमें से पाँच क्वेश्चन होंगे, पाँच में से आप कोई भी चार अटेम्प्ट कर सकते हैं, पांचवा आप छोड़ सकते हैं। तो ये तो बात हो गई पार्ट ए की। पार्ट बी की बात कर लें। पार्ट बी जो है क्वेश्चन नंबर 21 से 26 तक होगा, मतलब यहाँ तक आपके पास क्वेश्चन 20 कंप्लीट हो गए। 16 आपने फर्स्ट सेक्शन में अटेम्प्ट किया और चार आपने दूसरे सेक्शन में अटेम्प्ट किया, तो यहाँ तक आपके क्वेश्चन 20 कंप्लीट हो गए। 20 क्वेश्चन आपने यहाँ पर तक कर लिया। अब 21 से 26 तक का जो क्वेश्चन होगा वो वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होंगे। ये ऐसे क्वेश्चन होंगे जो बहुत छोटे छोटे उत्तर, सीधे सीधे उत्तर वाले क्वेश्चन होंगे, जो दो मार्क आपको देंगे। हर क्वेश्चन दो मार्क का होगा, शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होगा, आपको बहुत ज़्यादा इसमें जा करके एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये 26 क्वेश्चन तक की बात हो गई। आगे आएँगे तो 27 से लेकर के 33 तक, मतलब 27, 28, 29, 30, 31, 32 और 33, ऑलमोस्ट सेवन क्वेश्चन है ये। तो ये सेवन क्वेश्चन जो है वो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे और थ्री मार्क ईच के होंगे। तो सात क्वेश्चन जो है वो ऐसे मिल रहे हैं आपको जो तीन तीन मार्क्स के होंगे। थोड़ा बड़ा होगा, एकदम छोटा नहीं होगा। आपको कुछ हो सकता है छोटा मोटा प्रूफ that मिल जाए, हो सकता है छोटा मोटा डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन मिले जिसमें आपको स्टेप बाय स्टेप क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़े। ये बात हो गई ट्वेंटी सेवन से थर्टी थ्री तक की।
अब हम बात कर लेते हैं 34 से 36 की। तो 34 से 36 जो क्वेश्चन होगा वो लॉन्ग आंसर क्वेश्चन हो गए और वो सारे पाँच नंबर के होंगे। आप ये ध्यान दें, पहले हमारे पास चार नंबर के भी क्वेश्चन हुआ करते थे, इस बार वो क्वेश्चन हट गए हैं, उसकी जगह पाँच नंबर के क्वेश्चन आ गए। मतलब आपसे ये उम्मीद की जा रही है कि आप उस जब क्वेश्चन को सॉल्व करें तो पाँच नंबर के लायक आप अपना एक्सप्लेनेशन दें। मतलब क्वेश्चन में यूनिट्स चेक हो जाएँगे, ऑपरेशन प्रॉपर होने चाहिए, साइन प्रॉपर लगे होने चाहिए, स्टेटमेंट्स प्रॉपर होने चाहिए। मतलब फाइव मार्क का जब क्वेश्चन कोई कहता है तो इसका मतलब यह है वो आपके सारे एस्पेक्ट्स उसमें चेक करना चाहता है। वो आपको complete descriptive type of question दे रहा है जिसमें आपको सारी चीज़ों को प्रॉपरली एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो ये होगा 34 से 36, मतलब 34, 35, 36, तीन क्वेश्चन आपको फाइव मार्क्स के मिल जाएँगे। ये आपके पार्ट बी के हिस्से होंगे। अब आते हैं इनके चॉइसेस के बारे में, कहाँ कहाँ क्या क्या हो सकता है, क्या पॉसिबिलिटी है हमारे पास इंटरनल चॉइस की। Internal choice is provided in two question of two mark. तो जो दो मार्क के क्वेश्चन है इसमें दो क्वेश्चन में आपको मिलेगा इंटरनल चॉइस, और जो तीन मार्क के क्वेश्चन है two question of two mark, two question of three mark. तो थ्री मार्क में भी तीन क्वेश्चन में आपको, दो क्वेश्चन में आपको मिल जाएँगे, दो क्वेश्चन ऑफ थ्री मार्क और दो क्वेश्चन ऑफ टू मार्क और one question of five mark. Five marks वाले में वन क्वेश्चन में आपको मिलेगा इंटरनल चॉइस। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो आपको जाननी चाहिए और उसके आधार पे आप अपनी तैयारी रखें, ताकि आप कल को जब एग्ज़ाम में अपीयर होएं तो ये सारी बातें आपके दिमाग में रहे और आप तैयारी करते समय भी इन बातों को ध्यान रखें और एग्ज़ाम में बैठते समय भी इन बातों को ध्यान रखें। ये आपके बेसिक मैथ्स का जो स्ट्रक्चर होगा वो कुछ इस तरह का होगा। ये सारा एनालिसिस जो मैंने किया है ये सीबीएसई ने जो अपने वेबसाइट पर सैंपल पेपर डाले हैं उसके बेसिस पे है, आप देख सकते हैं। ये सीबीएसई की वेबसाइट से ही लिया गया है। क्लास टेंथ मैथमेटिक्स बेसिक 241 ये इसका कोड नंबर होता है, सैंपल क्वेश्चन पेपर टू ट्वेंटी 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 one. अब ऐसे ही आपके पास एक और है जो हम स्टैंडर्ड मैथ्स के लिए कह सकते हैं, उसको देख लेते हैं क्या कोई उसमें चेंज है। अगर नहीं है तो एनालिसिस लगभग लगभग यही है, ऑलमोस्ट नाम भर बदल जाएगा, क्वेश्चन के स्टैंडर्ड बदल जाएँगे। देख लेते हैं स्टैंडर्ड मैथ्स क्या कहता है। ये स्टैंडर्ड मैथ्स का है। Standard maths 2021, subject mathematics standard, sample question paper, maximum marks इसमें भी 83 आवर्स का इसमें भी पेपर है, कहीं कोई चेंज नहीं दिख रहा है मुझे। दो part, section A section B होगा। Both part have internal choices. It contains three sections, one and two सेक्शन वन है sixteen questions of one mark each, बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने बेसिक में देखा है। और फिर पाँच में इंटरनल चॉइस होंगे। सेक्शन टू में फोर क्वेश्चंस होंगे केस स्टडी के, each question carry five case based sub part. तो सब कुछ वैसा ही है जैसा आपका बेसिक का पेपर, मतलब बेसिक के पेपर और स्टैंडर्ड के पेपर के पैटर्न में कोई चेंज नहीं है। पेपर का लेवल अलग-अलग हो सकता है। तो आपने अगर स्टैंडर्ड चूज़ किया है या आपने बेसिक चूज़ किया है तो फॉर्मेट ऑलमोस्ट दोनों का सेम है, इसके लिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी तैयारी अच्छी रखिए। Wish you all the best. मिलेंगे इस पेपर के सोल्यूशन के साथ फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।